नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं how to learn astrology YouTube channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुत्तों से जुड़ी हुई कुछ बातें बताएँगे, कुत्तों से जुड़े हुए कुछ शगुन व अपशगुन के बारे में बताएँगे। दोस्तों, आपके जीवन में आपको सफलता मिलेगी या असफलता, इसी प्रकार की बातों को शगुन या अपशगुन का नाम दिया गया है हमारे ज्योतिष शास्त्र में। शास्त्रों में इस बात का विस्तार पूर्वक वर्णन मिलता है कि यदि आपके घर के सामने आकर कुत्ता रोए या फिर घर की छत पर आकर कौवा बैठ। दोस्तों, काफी चीजें ऐसी होती हैं जो अपने आप में ही शक्तिशाली व चमत्कारी होती हैं, जिन्हें शास्त्रों में भी खास बताया गया है। यहाँ तक कि बहुत सी ऐसी चीजें भी हैं जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में भी बताया गया है, जिनका परिणाम शीघ्र देखने को मिलता है और जिसके बारे में काफी कम लोग ही जानते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय, टोटका या प्रयोग हम बताएँगे, यह आपकी मनोकामना की पूर्ति के लिए है। धन की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ही ज्यादा खास और विशेष है। काफी लोगों की ये समस्या रहती है कि जो भी मनोकामना वे सोचते हैं वे पूरी हो ही नहीं पाती है, बल्कि धन की जो समस्याएँ उनके जीवन में होती हैं वे दिन प्रतिदिन और भी ज्यादा बड़ी होती जाती हैं। तो ऐसे में हम आपको बता दें कि जैसे व्यक्ति के पास जब माता लक्ष्मी का साथ नहीं होता है तो व्यक्ति धन की जुड़ी समस्याओं से ग्रसित होता ही जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक विशेष उपाय बताएँगे जिसे आप कर लेते हैं तो आपकी धन की जुड़ी सभी समस्याओं का अंत स्वतः ही हो जाता है। बस आप वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखें और कमेंट बॉक्स में माता लक्ष्मी का नाम पूरे सच्चा सच्चे मन से श्रद्धा भाव से लिखें। साथ ही बजरंग बली की कृपा प्राप्त करने के लिए जय बजरंग बली अवश्य लिखें। जाए तो इनका क्या मतलब होता है। इसी प्रकार से आज की इस वीडियो में हम आपको कुत्तों से जुड़े हुए कुछ शगुन व अपशगुन के बारे में बताएँगे। शास्त्रों के अनुसार यदि आप किसी विशेष कार्य पर जा रहे हो तभी आपके जीवन में कुछ छोटी-छोटी घटनाएँ घटती हैं। यदि आप इन्हें ध्यान पूर्वक देखें व समझ लें तो आपको पहले ही पता चल जाता है कि आपको उस कार्य में सफलता मिलेगी या असफलता। दोस्तों, कई लोग इन बातों को पूर्णतः अंधविश्वास मानते हैं, लेकिन कुछ व्यक्ति इन बातों पर विश्वास करते हैं। दोस्तों, कुत्ता एक पालतू जानवर होता है, इसे घरों में पाल कर रखा जाता है। कुत्ता अपने इशारों से कुछ शगुन व अपशगुन के बारे में आपको पहले ही बता देता है। बता दें कि कुत्ते को संस्कृत में श्वान कहा गया है, जिसे यमराज से जोड़ा जाता है। इसीलिए कुत्ते को बहुत से लोग अशुभ मानते हैं। दोस्तों, कुत्तों का भौंकना एक सामान्य सी घटना हो सकती है, लेकिन जब कोई कुत्ता दिन में आसमान की ओर देखकर भौंके तो यह अच्छा संकेत नहीं होता है। माना जाता है कि कुत्ता यह कह रहा है कि आने वाले दिनों में पानी की काफी कमी हो सकती है। अगर कहीं भी जाते हुए रास्ते में कुत्ता दोनों कान फड़फड़ाता हुआ दिख जाए तो जो भी आप काम करने जा रहे हैं उसे स्थगित कर दें तो बेहतर होगा। ऐसा कहा जाता है कि जैसे कि कुत्ता अपने कान फड़फड़ाते हुए कह रहा हो कि आपका यह कार्य नहीं होगा या फिर इसमें आपको नुकसान भी हो सकता है। यदि आप किसी ज़रूरी काम से जा रहे हैं और रास्ते में कोई कुत्ता आपके सामने ज़मीन पर लौटने लगे तो समझ लीजिए कि आपका काम नहीं बनेगा। अगर कोई कुत्ता आपका जूता या चप्पल लेकर के भाग जाए तो सावधान हो जाइए, क्योंकि यह आर्थिक आर्थिक नुकसान का संकेत देता है। ऐसे हालातों में कहीं भी दूरी की यात्रा नहीं करनी चाहिए और पैसों से संबंधित कोई कार्य नहीं करना चाहिए। जिस कुत्ते की पूंछ या कान कटे हो और किसी भी यात्रा पर जाने से पहले वह कुत्ता आपके सामने आ जाए तो आपके उस यात्रा में या फिर उस यात्रा के दौरान होने वाले कुछ कार्य में आपकी असफलता निश्चित है। किसी यात्रा पर जाते समय यदि रास्ते में सामने किसी कुत्ते को मुँह में पत्थर दबाए अगर आपको दिखाई दे जाए या फिर हड्डी का टुकड़ा मुँह में दबाए दिख जाए और वह घुर्रा रहा हो तो यात्रा के दौरान कष्टों की संभावना रहती है। यदि कोई कुत्ता जाते हुए व्यक्ति के साथ उसके दाईं ओर की जगह बाईं ओर चलता है तो उसे, अगर वह कुआरा है तो उसे सुंदर स्त्री या फिर किसी व्यवसाय आदि के माध्यम से वह यात्रा कर रहा है या कहीं जा रहा है या किसी बिज़नेस आदि की डील के लिए जा रहा है तो उसे धन की प्राप्ति होती है। वहीं अगर दाहिनी ओर चले तो उसका धन चोरी होने की संभावना होती है। यदि किसी रोगी के सामने कुत्ता अपनी पूंछ को बार बार चाटे तो शगुन शास्त्र के अनुसार बहुत ही जल्दी उस रोगी की रोगों से मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, ये थे कुत्ते से जुड़े हुए कुछ शगुन व अपशगुन। आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जय बजरंगबली।